कि दोस्तों डियोवी बोर्ट को कभी भी आकेला माच छोड़ना नहीं तो यह बहुत जल्दी खराब हो जाएगा और आपका पैसा बरबाद हो जाएगा तो इसलिए वीडियो को पूरा देखिए स्टेप बाई स्टेप आपको समझाएंगे कैसे आप इसको कर सकते हैं यहां आपको देखिए यह जो एलुडी डाइवर हे है एए थोड़ा खराब है यह लाइट ब्लेएंग करता है लेकिन कभी-कभी जल जाता है और कभी तो नहीं जलता है देखिए यह बुझ गया है तो आपका जो एलेटी है ऐसे ही है और कभी-कभी यहा ताई दोड़ बहुत ज देल जाता है, लेकिन फिर से वही problem सुरू हो जाता है, देखिए, एक बार बंद करने से, और LED 360 इंद नहीं होता है, तो, इस problem का solved by कैसे और आपको दिखाएंगे tay minor… न देखिए यह diver का प्रब्लम है, आप LED का लगाएंगे, आपका LED खराब हो जाएंगर। तो आप इस ताइब क्या करेंगे एक DOB कीट को लगाकर छोड़ देंगे लेकिन ये DOB कीट लगाकर छोड़ने से दो तीन दिन या एक मैने के बाद ये फिर से खराब हो जाता है तो इस पॉब्लेम को फिक्स करने के लिए हमने सबसे पहले ये वाना जो हिर्शिंग है इसको साब कर ल लगाएंगे यहां पर देखिए भीडियो को स्किप मार करिए अच्छी तरह से देखिए क्या करते हैं यहां पर अब दो वयर लगा देना है और ये दियोबी कीट के नीचे आपको हिट्सिंग सिमेट लगाना है जिससे क्या होता है आपका जो डियोबी कीट है ये ज्यादा दिन तक चले इसके लिए हिस्सिंग लगाना है ऐसे करके मत डियेगा ये डियरेक्ट लगाने से आपका जो डियोबी कीट है जल्दी खराब हो जाएगा तो आप ऐसे मत कीजिएगा यहां पर देखेगी जो डाइवर हमारा खराब हो गया है इसका बीजेक्टी फायर तक यह सही है तो यहां से आपको कट करना है अब देखिए कहां से हम इसको कट करते हैं यह देखिए यहां पर हमारा बीजेक्टी फायर रहे गया है अभी जो सिमेंट हमने लगाने वाले थे इसको लगा देंगे यह असानी से आपको इस लेक्ट्रोनिस व कर देना है आप देखिए यहां पर इसके बीजेक्टी पार के उपर दोनों वायर को सोल्डिंग कर देना है इसके साथ सब कुछ लगा हुआ रहता है तो आपका डियोबी का लाइब जो है लॉंग लास्टिंग कर देगा तीक है इसको पैक कर देंगे अच्छी तरह से कि अब भी इसको टेस्ट करेंगे कि यह देखिए एक एकदम सुन्दर ग्लो हो रहा है अलो प्रेंज कैसा लगा अच्छा लगा होगा जो लोग नए है फटा फट से आपने चला को सब्क्राइब करें लाइक करें और सब के साथ स्यार कर दीजेगा फिर मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ तब तक के लिए आगा दीजे